क्या तुर्की फिर से एक बार तिकड़ी बना रहा है भारत के खिलाफ? और ऐसा क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि मालदीव के राष्ट्रपति ने तुर्की जाने का फैसला किया है। आपके मन में ख्याल आएगा, ये कौन सी बड़ी बात हो गई, तुर्की जाने का फैसला किया है क्योंकि वो नए नए राष्ट्रपति बने हैं। पर यहाँ पर पेच है। पेच ये है कि मालदीव के राष्ट्रपति और मालदीव के इतिहास में ये अक्सर देखने को मिला है कि सबसे पहले ये पड़ोसी देश भारत आते थे। और आपको बता दें, यहाँ पर भी एक बड़ी चीज हो रही है, और वो कौन सी चीज? हेलीकॉप्टर के लिए एक अलग फैसला और भारतीय सेना के लिए एक अलग फैसला। लेकिन ये सब कुछ कैसे बुरी तरीके से फेल होगा और क्या इसमें मालदीव की मदद कोई अरब देश करेगा? जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है। इन सब से अलग एक बहुत बड़ी चीज हो रही है। भारत सरकार ने एक एडवाइजरी जारी की है, अस्पतालों में ऑक्सीजन की दवाइयां तैयार रखिए, ऑक्सीजन सिलेंडर तैयार रखिए। आखिर ऐसा क्यों कहा गया है? जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है। CIS news network के इस एपिसोड में आपको जानने को मिलेगा बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख रहे हैं आप, द ट्रिब्यून की ये आर्टिकल है जिसमें कहा जा रहा है कि मालदीव के राष्ट्रपति ने तुर्की को चुना है भारत के बजाय, क्योंकि जैसा मैंने कहा कि अभी तक में मालदीव का इतिहास ये रहता था कि मालदीव के राष्ट्रपति भारत आते थे, लेकिन मोइजू ने तुर्की को चुन लिया है। क्या पाकिस्तान मालदीव तुर्की का एक तिकड़ी फिर से बन रहा है? ठीक वैसी ही तिकड़ी जिस तरीके की तिकड़ी बनी थी मलेशिया, पाकिस्तान और तुर्की की। तो आपको बता दें, वो तिकड़ी भी नाकाम हुई थी और ये भी होगी, इसके पीछे कारण है। पर आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि मोहम्मद मुइजू जो इस वक्त राष्ट्रपति हैं, इनके करीबी, यहाँ तक कि मोहम्मद मुइजू के करीबी मोहम्मद यामीन साल 2014 में राष्ट्रपति बनने के बाद पहले विदेशी दौरे पर भारत आए थे। अब मुइजू तुर्की क्यों जाना चाहता है? तो आपको बता दें, यहाँ पर एक बड़ी चीज चल रही है। क्या चीज चल रही है? तुर्की की यात्रा करने के बाद ये पहुंचेंगे कॉप 28 में। कहाँ पे हो रहा है ये? ये हो रहा है यूएई में। यूएई में वहां पर पाकिस्तान के राष्ट्रपति भी पहुंचेंगे, यानी तुर्की, पाकिस्तान और मालदीव की तिकड़ी यहाँ पर बैठेगी। और यहाँ पर कहा जा रहा है कि यूएई से 8 करोड़ डॉलर का लोन मांगा जाएगा मालदीव के द्वारा, और मालदीव चाहता है कि ये लोन यूएई दे दे ताकि उसे भारत के पास ना आना पड़े। अब तक मालदीव के साथ क्या सीन था, मालदीव भारत के साथ आर्थिक समझौता करता था और आर्थिक तौर पर भारत के ऊपर कहीं ना कहीं निर्भर भी हो रहा था। अब यहाँ ये चाह रहा है कि हम अपने आप को भारत से एकदम अलग कर लें, और कहीं ना कहीं माना जा रहा है कि चाइना के वजह से भी ऐसा कर रहा है मालदीव। पर मोइजू जो कुछ भी कर रहे हैं उससे किस हद तक फायदा होगा ये तो आने वाले समय में पता चलेगा। पर हिंदुस्तान टाइम्स की एक रिपोर्ट देख सकते हैं, मोहम्मद मोइजू ने फॉर्मल तरीके से भारत से कहा कि आप अपनी मिलिट्री प्रेजेंस को यहाँ से हटाओ। जब किरण रिजिजू इनके शपथ ग्रहण समारोह में पहुंचे थे तभी मालदीव के राष्ट्रपति ने इस बात को साफ कर दिया। पर यहाँ पर भी एक पेच फंसा दिया। कौन सा पेच फंस गया? इन्होंने कहा कि हाँ जी, सेना तो रखना यहाँ पर ठीक नहीं है, लेकिन जो चॉपर्स हैं, जो हेलीकॉप्टर है, उसका इस्तेमाल तो मानवीय बचाव कार्यों में हुआ था, इसलिए हम ना इसका कोई एक वर्केबल सॉल्यूशन निकालेंगे। अब ये वर्केबल सॉल्यूशन क्या होगा, हल क्या होगा, ये आने वाले समय में पता चलेगा। पर फिलहाल भारत के लिए एक चैलेंज जरूर खड़ा हुआ है। वैसे जिस तरीके की भारत की विदेश नीति, ये चैलेंज भी हल हो जाएगा, थोड़ी मुश्किल होगी लेकिन हल हो जाएगा। पर एक सबसे बड़ी चीज है जिस पर इस वक्त ध्यान देने की जरूरत है। स्क्रीन पर एक ट्वीट देख रहे हैं आप, जापान के एम्बेसडर की ये ट्वीट है और ये ट्वीट करके कह रहे हैं कि डब्ल्यू एच ओ को पूरी जानकारी मिलनी चाहिए कि चाइना के अंदर चल क्या रहा है। अब जब इतने बड़े लोग कुछ कहते हैं तो फिर कान तो खड़ा हो जाता है। चाइना से जब डब्ल्यू एच ओ ने इनिशियल रिपोर्ट मांगा था तब चाइना ने ये कहा था कि हमारे यहाँ कोई नया वायरस नहीं मिला है, ये जो बच्चे बीमार हो रहे हैं न्यूमोनिया की ही वजह से बीमार हो रहे हैं, हमने जांच किया है। अब डब्ल्यू एच ओ और भी ज़्यादा डिटेल चाहता है, दुनिया भी और भी ज़्यादा डिटेल चाहती है। क्यों चाहती है? क्योंकि कथित तौर पर इस तरीके के वीडियोज दिख रहे हैं, जिन वीडियोज में अस्पताल में सैनिटाइजेशन प्रोसेस होता हुआ दिख रहा है, छिड़काव हो रहे हैं, मास्क में लोग घूम रहे हैं और ये पूरे के पूरे सूट में लोग इस तरीके से घूम रहे हैं, ठीक उसकी याद दिला रहे हैं जैसा महामारी काल में हुआ था। यही वजह है कि एक डर पैदा हो गया है। अब चाइना ने नया क्या बयान दिया है तो आपको बता दें, चाइना ने कहा है कि हाँ जी, सांस की संबंधी बीमारियां न्यूमोनिया के बाद बच्चों को अटैक कर रही है। स्क्रीन पर आप सीएनबीसी की रिपोर्ट देख सकते हैं। अब यहाँ से डर वाला माहौल चालू तो थोड़ा सा हो रहा है कि क्या यहाँ पर हो रहा है, क्या आगे आएगा। अब जो कुछ भी होगा वो सामने तो जरूर आ जाएगा, एक बात तो निश्चित है। एक और ट्वीट देखिए, ये है कथित तौर पर एक इंडिपेंडेंट प्रेस, और इसका क्या कहना है? इसका कहना है कि कई सारे चाइना के इलाके इससे प्रभावित हो रहे हैं।
जिस तरीके से ये रहस्यमयी बीमारी फैल रही है, सबसे पहले तो आप देखिए स्क्रीन पर इन तीन जगहों को खास तौर पर कहा जा रहा है चाइना के अंदर जो फैल रही हैं, बीजिंग, लियोनिंग और तियानजिन। इन जगहों पर बड़ी संख्या में केसेस आ रहे हैं। कहा जा रहा है कि अस्पताल बड़ी संख्या में भरे पड़े हैं, पर ये थोड़ी खतरे की घंटी बजा रही है, जिसकी वजह से भारत भी अलर्ट मोड में तो नहीं, पर इतना जरूर कहें कि सेंटर ने स्टेट्स को कहा है, यानी जो प्रांत हैं, हमारे राज्य हैं, उन्हें कहा है कि आप अपने अस्पतालों को तैयार रखिए, पैनिक मत होइए, लेकिन अपने यहाँ देखिए दवाइयाँ हो उपलब्ध, बेड हो उपलब्ध। इन्फ्लुएंजा की तरह ये कुछ फैल रहा है और इसके लिए हमें तैयार रहने की ज़रूरत है। स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख सकते हैं जिसमें भारत सरकार द्वारा कहा जा रहा है और सबसे बड़ी बात यह है कि इससे पहले भारत सरकार ने एक एडवाइजरी भी जारी की थी और जिसमें कहा था कि थोड़ा तैयार रहने की ज़रूरत है। वैसे आपको बता दें, केरला की हेल्थ मिनिस्टर ने भी इस बात को कहा है कि हम तैयार हैं। खास तौर पर केरला के हेल्थ ऑफिस को हाई अलर्ट पर रख दिया गया है। वैसे जब सरकारें इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रही है तो थोड़ा जानने का विषय तो जरूर बनता है और इसका मतलब ये भी है कि ये खबर बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।